आपने देखा होगा कि बाइबल बार-बार कहते है कि पवित्र बनो पवित्र बनो जैसा वो पवित्र है बिना पवित्रता के कोई उसको देख नहीं सकता है ये पवित्रता है क्या क्यों चाहिए हमें पवित्रता धर्मिकता क्यों चाहिए हम खुदा उन्द्यसु मसी के पव बहुत बहुत जैमसी की। नासा कहते हैं। और नासा जो है वो आकाश में। इसपेस में रॉकेट्स भेशती। और बहुत इंट्रस्टिंग बात कुछ मैं आपको बताना चाहता हूं। कि एक तो आपने देखा होगा कि बाइबल बार-बार कहते हैं कि पवित्र बनो, पवित्र बनो जैसा वो पवित्र है, बिना पवित्रता कि कोई उसको देख नहीं सकता है, ये पवित्रता है क्या, क्यों चाहिए हमें पवित्रता, धर्मिक्ता क्यों चाहिए हमें, नमबर एक धर्मिक्ता एक वस्त रहे याद रखिएगा धर्मिक्ता एक कवर है जो हमारे आत्मिक शरीर को पुरी तरीके से ढख लेता है अयूब ने बहुत अच्छा कहा कि मैंने धर्मिक्ता को पहन लिया और उसने मुझे ढख लिया तो ये एक वस्त्र है जो बागे अदर में हमसे ले लिया गया था हमारे गुनाख की वज़े से वो वस्त्र खतम हो गया था वो धर्मिक्ता का वस्त्र खतम हो गया था तो मैं बात कर रहा था हूस्टन शहर में इस नासा संस्था की और वहीं से ये इस पेश में सारा कमांड होता वहीं से छोड़ा तो हो जाता फ्लॉरिडा से वो एक अलग स्टेट है लेकिन कमांड उसका सब हूस्टन से होता और मैं बिल्कुल पास में ही ठेहरा था वहाँ हैं वो शीशे के उसमें रखा हुआ था एंक्लोजर में और उसमें था कि यह वो सूट था जब इंसान कि जिसका नाम नील आर्म स्ट्रॉंग था उसमें पहली बार चांद की धर्ती पर कदम रखा था यही सूट वो पहन करके इसी सूट को पहना था क्या जरूरत है इस सूट की और यह उसमें लिखाता है यह करोडों का है बलकि इसका तो मुल्य ही नहीं लगाया जा सकता है इतना यह एक्सपेंसिव है आज उसको म्यूजियम में रख दिया गया है क्या जरूरत है सूट टाई पहन के वो क्यों नहीं जा सकता कुरता पैजामा पहन के क्यों नहीं जा सकता दोती कुरता पहन के क्यों नहीं जा सकता जीन्स और टी शर्ट पहन के क्यों नहीं जा सकता कुछ भी पहन के वो क्यों नहीं जा सकता मित्रो इसलिए कि वो ये धर्ती नहीं वो एक दूसरा ग्रह है और वहां का जो वाता वरण है वो इस धर्ती से बिलकुल फरक है वहां की गर्मी कई सो डिग्री में होती है वहां की ठंड कई सौ माइनस डिग्री में होती है हमारा और आपका शरीर भस्म हो जाएगा या जम करके खतब हो जाएगा लेकिन जब नील आर्म स्ट्रॉंग ने इस सूट को पहल लिया वो चंद्रमा के सर्फेस पर उसके धरा तल पर वो उत्रा चला फिरा और आज जितने भी अंत्रिक्ष में जाने वाले अंत्रिक्ष यात्री है वो बिना इस सूट के नहीं जाते बिना इस सूट के जाने का मतलब मौत आपको चड़ाया ही नहीं जाएगा आपको एंगे नहीं साब हमको ये सूट नहीं पहनना ये ये इच्छा नहीं, कितना भारी है, कितना बड़ा है, मेरी शकल नहीं आएगी, सेलफी लेंगे, कैसा लगेगा, और इसमें ये नहीं दिखाई दे रहा है, और हम तो ढग गए हैं इसके अंदर, ये सामने का हेलमेट देखिए कितना बड़ा है, ये सब कहने की बात है, अ बिना इसके आप जा नहीं सकते हैं, आप सोचिए आप आसमान की बात कर रहे हैं, आप स्वर्ग की बात कर रहे हैं, अब सब स्वर्ग जाना चाहते हैं, हम यहां आते हैं इसलिए कि अपने आपको तयार करें स्वर्ग में जाने के लिए, जी, इसलिए तो हम आते हैं यहां और आप क्या सोचते कि आप ये जीन्स और टी-शर्ट पहन करके ये सलवार कुर्ता और ये साड़ी और धोती कुर्ता और पैंड शर्ट पहन करके सूट टाई लगा करके हम वहाँ पहुँचेंगे जी नहीं वो एक पवित्र जगा है और हमारे और आपके जैसे लोग कभी पहुची नहीं सकते हमने गुना किया है मैं बाइबल कहती है कि मैं पाप के साथ अपनी माता के गर्ब में गया धन्य मनाईए कि आपके प्रभू ने अपना लहू बहा करके पवित्रता का वो धार्मिक्ता का वो वस्तर दिया है जिसको आप पहल लेंगे तो वो आपको ठाक लेगा और ये पवित्रता का वस्त ये धार्मिक्ता का वस्त आपको आस्मान में स्वर्ग में उसके राज में जाने के लिए eligible बनाएगा, योग्य बनाएगा एक छोटे से ग्रह पर जाने के लिए करोणों का सूट चाहिए, आपकी सारी सुन्दर्ता और जो भी है आप, जो भी आप दिखाना चाहते है, सब उसके अंदर छिप गई चांद का जब environment आता है, जब वहां के बाता वरण में, इंसान उतरता है, तो सारा प्रकोफ इस सूट पर होता है, और इंसान अंदर भी कुछ सुरक्षित रहता है मित्रों, जब आप प्रभू के लहू में छिपे रहते हैं तो शैतान आक्रमण करे येसु के लहू को नहीं छू सकता और इसने मैं बार-बार कहता हूँ जब भी आप बाहर जाए, भीतर आए अपने आपको येसु के लहू से कवर कर लीजे, अपने बच्चों को येसु के लहू से कवर कीजे अब सोचिए, आपके शरीर पर येसु का लहू लगा है, और चैतान आपके शरीर को छूडा चाहेगा, नुकसार पहुचायाना चाहेगा, तो पहले उसको उस लहू के द्वारा जाना पड़ेगा, और ये सुबसी के लहू की जो ताकत है बित्रो, वो हमारे सारे पापो को धोने में विश्वासी योग्योधर्मी उसने हमारे लिए अपना लहू बहाया है और इसलिए उस धार्मिक्ता के वस्त पर कोई कॉंप्रमाइस मत कीजिएगा, आप कहिएगा मुझे वो धार्मिक्ता का वस्त चाहिए कहां मिलेगा, खोदा के कलाम में मिलेगा वो धर्मिक्ता का वस्त जब उड़ाव पुत्र लोट कर कहाया बोला जट अच्छे से अच्छा वस्त केवल अच्छा वस्त नहीं अच्छे से अच्छा वस्त वो धर्मिक्ता का वस्त जब आरे प्रभू ने अपना लहू दे करके हमें दिया है प्रभू आप सबको बड़ी आशीज दे यहाँ से आपके लिए प्रार्ता होती है और प्रभू आपको बहुत आशीज देगा चंगाई देगा, मुसीबतों से निकालेगा और अपना वो वस्त्र देगा मित्रो जो दुनिया में और कहीं नहीं मिल सकता है धर्भिक्ता का बस्तर जय मसी की